दोस्तों नमस्कार, hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं कल जो आईएससी पेपर class12 का हुआ था उसके सोल्यूशन के बारे में। पेपर बहुत ही अच्छा आया था। कुछ साथियों का यह सुझाव था, कुछ छात्रों का कि सर इस पे Answer Key बनाइए, जो आपके जो कंप्रहेंशन है और चाहे वह शुद्ध अशुद्ध हो या मुहावरे हो। और बाकी पेपर तो बहुत ही आसान था और जो हम लोगों ने सजेशन बताया था लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट ऐसा ही पेपर आया। और ये अच्छी बात है कि सभी छात्रों का पेपर बहुत ही अच्छा हुआ है। जिन लोगों ने अच्छी हैंड राइटिंग में पूरे पेपर अगर किए होंगे, अटैम्प्ट किए होंगे, तो मेरे ख्याल से वो नाइन्टी अबव ही लाएंगे। पेपर बहुत ही अच्छा हुआ है। तो एक बार बात कर लेते हैं इसके बारे में। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। देखिए, निबंध जो पंद्रह अंकों का था बहुत ही आसान था। प्रकृति के ऊपर, संरक्षण के ऊपर आया था कि प्रकृति से हमें क्या सीख मिलती है और सीमा पर तैनात सिपाही के बारे में और दादी जी की बीमारी या प्यार सम्मान उपहार देना, ये सब सारी बातें आई थी। बहुत ही आसान था। ऑनलाइन खरीदारी के बारे में और समाज पे क्या परिवर्तन हो रहा है, नए तरह के निबंध आते हैं और आप लोगों ने इन्हें सॉल्व कर लिया होगा अच्छे ढंग से। अब देखिए कंप्रहेंशन के बारे में, जो कि मुख्य बात है, छात्रों ने कहा है। तो यहाँ पे देखिए कंप्रहेंशन तो बहुत ही आसान था, कैसबेरी चिड़िया के बारे में था और जो प्रश्न आए थे। देखिए, कैसोबेरी चिड़िया सबसे अलग कैसी थी, बाकी चिड़ियों का व्यवहार उसके साथ कैसा था, तो तीन अंकों का था। यहाँ पे देखिए अपने शब्दों में लिखना था, लेकिन आप यहाँ से लिख सकते हैं कि कैसोबेरी चिड़िया जंगल के एक पेड़ के कोटर में, में रहती थी और बाकी चिड़िया और बाकी चिड़िया उन्हें चिढ़ाती थी क्योंकि वह उड़ नहीं पाती थी, पाती थी और वह जमीन के नीचे ही रहा करती थी। और दूसरा है कि कैसबेरिया को किससे क्या शिकायत थी, उसकी शिकायत कैसे दूर हुई। तो कैसबेरी कैसोबेरी चिड़िया को भगवान से शिकायत थी कि उसे ऐसा क्यों बनाया गया और वह बाकी चिड़ियों की तरह उड़ क्यों नहीं पाती है। और उसकी शिकायत तब दूर हुई जब जामुन के पेड़ ने उसे उसकी अपनी आत्महत्या और उसके अमूल्य जीवन के बारे में उसे बनाया बताया। तो नंबर तीन है कि हम अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतर बना सकते हैं, गद्यांश के आधार पे स्पष्ट कीजिए। देखिए, तो यहाँ कैसबेरी चिड़िया के बारे में बताते हुए गद्य लेखक ने बताया है कि हमें अपनी तुलना किसी से बेकार नहीं करनी चाहिए क्योंकि हम अनोखे हैं और इस संसार के लिए अमूल्य हैं। हमारे अंदर कोई ना कोई ऐसी बात है जो कि हमें खास बनाती है और सबसे अलग बनाती है। यदि हम बाकियों की तरह बनने का प्रयत्न करेंगे तो हम बिगड़ जाएंगे और कैसबेरी चिड़िया की तरह हम निराश हो जाएंगे। हम अपने जीवन को समझकर, अपने अंदर सकारात्मक सोच लाके, सकारात्मक परिवर्तन लाकर हम अपने जीवन को और सारे संसार को कुछ अमूल्य और कुछ बेहतर दे सकते हैं और जीवन को अच्छा बना सकते हैं। ठीक, अब देखिए, अब जो मुख्य बात है कि नंबर चार, निम्नलिखित पंक्तियों पर आधारित प्रश्नों के उत्तर के लिए सही विकल्प चुनिए। कृपया तुम यहाँ से मत जाओ, हमें तुम्हारी जरूरत है। पूरे जंगल में हम सबसे अधिक तुम्हारी वजह से फल फूल पाते हैं। तो ए का, इस कथन के आधार पर जामुन के पेड़ की किन विशेषताओं का पता चलता है। तो यहाँ पे देखिए पहला ही आंसर राइट है।
नंबर वन, नम्रता और प्रेम। तो जिन छात्रों ने इसे टिक किया हुआ वो पूरे अंक पाएंगे। कैसोवेरिया कैसोवेरी के किस काम की वजह से जामुन का पेड़ फलता फूलता था? तो नंबर तीन इसका राइट आंसर है, उसके जंगल में बीज बिखेरने से। उसके जंगल में बीज बिखेरने से, ये राइट आंसर है नंबर तीन। सी का कैसोवेरी पर जामुन के पेड़ की बातों का क्या प्रभाव पड़ा? तो नंबर दो है, सी का नंबर दो, उसे अपनी पहचान मिली। ठीक, इसके बाद नंबर यहाँ पे तो हाँ पांचवा का है, निम्नलिखित पंक्तियों पर आधारित प्रश्नों का उत्तर सही विकल्प चुनिए। पेड़ की बातों ने कैसोवेरी के दिल को छुआ। उसकी बातें सुनकर आज पहली बार उसे अपने जीवन में एहसास हुआ कि वह इस धरती पर बेकार में मौजूद नहीं है। ए, दिल को छुआ पंक्ति से क्या आशय है? तो यहाँ पे है भाव विभोर हो जाना, तो ये राइट आंसर है ए का एक, वन। दिल को छुआ पंक्ति से क्या आशय है? भाव विभोर हो जाना, ठीक, यहाँ कर देना चाहिए था आप सभी को। बी, वह इस धरती पर बेकार में मौजूद नहीं है। पंक्ति से कैसोवेरी के मन में किस बात का पता चलता है? तो वह इस धरती पर बेकार में मौजूद नहीं है। पंक्ति से कैसोवेरी के मन में किस भाव का पता चलता है? तो नंबर चार, आत्मविश्वास का भाव। अब उसके अंदर आत्मविश्वास आ गया है, तो नंबर बी का चार, आत्मविश्वास का भाव। ठीक है। मौजूद सी, मौजूद शब्द गद्यांश के किस अर्थ में प्रयुक्त हुआ है? मौजूद शब्द, तो नंबर सी का एक है अस्तित्व के संदर्भ में। तो सी मौजूद शब्द गद्यांश में किस अर्थ में प्रयुक्त हुआ है? तो सी का वन, अस्तित्व के संदर्भ में। ठीक है। अब नंबर तीन देखिए, do as directed है, ए निर्देशानुसार उत्तर लिखिए। तो यहाँ पर तीन में एक आइएगा, निम्नलिखित वाक्य का शुद्ध रूप लिखिए। तो नंबर एक, एक का मैं सायंकाल के समय आया था, तो आप यहाँ लिखिएगा शुद्ध रूप में, मैं आज सायंकाल के समय आया था। ठीक है, मैं आज सायंकाल के समय आया था। रिक्त स्थान में सही शब्द भरिए। चुनाव में अपनी करारी हार देकर नेताजी के पांव तले, या मुहावरा है तो नेताजी के पांव तले जमीन, यहाँ पे लिखिएगा आप, लिखे होंगे आप सभी ने, जमीन खिसक गई, तो यहाँ पे जमीन खिसक गई, तो दो का जमीन खिसक गई। ठीक है। नंबर तीन में निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो यहाँ पे कई सारे हैं, तो मेरे हिसाब से, और जो कि या खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है कहावत है, तो यहाँ पे भी है तीन का बी, सच ही तो है खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, कहावत है। या तीन का बी, तीन का बी है, सच ही तो है खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। अब देखिए नंबर चार, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो यहाँ पे सही उत्तर है अशुद्ध वाक्य है, प्राकृतिक सौंदर्यता सबका मन मोहती है। ठीक है, तो चार का ए गलत है, तो यहाँ पे राइट आंसर है ए, फोर का ए। ठीक है, नंबर पाँच, निम्नलिखित वाक्य में से रेखांकित शब्द के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। संकट की घड़ी में ऋण प्रदान करने के लिए श्रीलंका विश्व बैंक का कृतज्ञ है, नहीं गलत है, ये कृतज्ञ नहीं होगा। तो कृतज्ञ का मतलब होता है कि हम किसी के प्रति आभार प्रकट करें, किसी का एहसान प्रकट करें। तो संकट की घड़ी में ऋण प्रदान करने के लिए श्रीलंका विश्व बैंक का यहाँ पे जो लाइन किया गया है ए होगा सही, कृतज्ञ। ठीक है, तो जिन छात्रों ने कृतज्ञ लिखा हुआ है पांच का ए कृतज्ञ वह सही है। ठीक, अब बी do as directed में निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। निम्नलिखित वाक्यों में से मुहावरे में से वाक्य बनाइए। तो आप सब सभी ने पढ़ा होगा, बहुत ही आसान मुहावरा, ईंट से ईंट बजाना। तो यहाँ वाक्य एक साधारण वाक्य समझ लीजिए कि भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तानी सेना के पा, पाकिस्तानी सेना के ईंट से ईंट बजा दिए। ठीक है, तो भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सैनिकों के ईंट से ईंट बजा दिए। नंबर दो, निम्नलिखित मुहावरे को शुद्ध कीजिए। घाट घाट का खाना खाना गलत है, आप सभी जानते हैं कि घाट घाट का पानी पीना होगा। तो यहाँ पे घाट घाट का पानी पीना इस मुहावरे का शुद्ध रूप है, घाट घाट का पानी पीना। नंबर तीन में देखिए, निम्नलिखित वाक्य में से रिक्त स्थान रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए एक सटीक मुहावरे का चयन कीजिए। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जी ने शत्रु सेना के सामने, यहाँ पे होगा बी, तीन का बी, घुटने टेकना, घुटने टेकना स्वीकार नहीं किया। तो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जी ने शत्रु सेना के सामने बी घुटने टेकना स्वीकार नहीं किया। निम्नलिखित चार में देखिए, निम्नलिखित वाक्य में के लिए एक सटीक मुहावरे का चयन कीजिए। अपनी दुकान बेचने के सिवा उसके पास और कोई विकल्प नहीं था। तो यहाँ पे विकल्प और अपनी दुकान बेचने के सिवा उसके पास और कोई उपाय नहीं था, तो कोई उपाय नहीं था के लिए एक सटीक मुहावरा क्या होगा? चारा न होना। तो यहाँ पे आप लिखिएगा चारा न होना, चार का सी, अपनी दुकान बेचने के सिवा उसके पास और कोई उपाय नहीं था, तो सही उत्तर है सी, चारा ना होना, चारा ना होना। ठीक है, अब देखिए पांच का, निम्नलिखित मुहावरे के सही अर्थ का चयन कीजिए। तो पांचों उंगलियां घी में होना, आप सभी जानते हैं इसका क्या अर्थ है, बहुत लाभ होना। तो पांच का ए, बहुत लाभ होना। ठीक है, ए लिख देना, आपको लिख देना चाहिए था, और लिखा भी जिन छात्रों ने टिक किया होगा ए का, उनका आंसर राइट है और उसमें फुल मार्क्स मिलेंगे आपको, फुल मार्क्स आप सभी को। पांच का कि पांचों उंगलियां घी में होना, ए, पांचों उंगलियां घी में होना, ए, बहुत लाभ होना, पांचों उंगलियां घी में होना, बहुत लाभ होना। अब देखिए लिटरेचर में तो फोर्टी मार्क्स का ये पहले है, एक गौरी कहानी के बारे में है, हम लोगों ने बताया ही था कि आप गौरी कहानी पढ़ के जाइएगा, आएगा, और वैसे आया भी।
सती कहानी के बारे में हम लोगों ने नहीं लगा पाया अनुमान, लेकिन इसमें विकल्प थे, तो जिन छात्रों ने इसको छोड़ के भक्तिन के बारे में लिखा होगा, भक्तिन के जीवन परिचय के बारे में या भक्तिन के चित्रण के बारे में नंबर छः जो है उसमें फुल मार्क्स मिल गए होंगे, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही इसके बारे में बात कर ली थी। और काव्य मंजरी में तो तीनों के तीनों प्रश्न फंस गए हैं जो गेस हम लोगों ने बताए थे पीडीएफ पीडीएफ फाइल में। एक फूल की चाह यहाँ पे आप देख ही रहे हैं, और बाल लीला वात्सल्य वर्णन सूरदास जी का यहाँ पे पूरा आया हुआ है आठ में। नौ में जाग तुझको दूर जाना, कविता में कविता के आधार पर क्या कहना चाहते कवित्री है, उनका उद्देश्य क्या है, उनका क्यों, उनकी कविता का मूल भाव क्या है, तो जाग तुझको दूर जाना में आप लोगों ने कर लिया होगा। जिन छात्रों का सारा आकाश है, दिवाकर के बारे में हम लोगों ने पहले बात की थी, तो आप लोगों ने यहाँ पे अगर दिया होगा, किया होगा तो पूरा पूरा का पूरा आ गया होगा। और समर का चरित्र चित्रण और सारा आकाश के उपन्यास यथार्थवाद के धरातल पर क्यों लिखा गया है और वह समकालीन संदर्भों और समस्याओं को किस प्रकार बताया है, या सारा आकाश उपन्यास का उद्देश्य आप लोगों ने यहाँ पे कर लिया होगा। और सारा आकाश की बारह नंबर में सारा आकाश की सामाजिक समस्याएं क्या हैं, और या समर और प्रभा की ही कथा नहीं बल्कि इसके माध्यम से लेखक ने पारिवारिक और सामाजिक समस्याओं को भी बताया है। और सारा आकाश की जो समस्या है इसके बारे में हम लोगों ने प्रश्न एक टॉपिक आप लोगों को पहले बता दिया था किस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। अगर जिन छात्रों जो पढ़ के गए होंगे उनके तो उन्होंने बहुत आसानी से लिख लिया होगा। ठीक है, अब जिन छात्रों का आषाढ़ का एक दिन है उन लोगों ने उसके प्रसंग मेरी बात कही, मैंने अनेकानेक साधारण व्यक्तियों से में असाधारण है सुना है कि राजदुहिता बहुत विदुषी है। तो वक्ता ने क्या कहा, वक्ता के चरित्र की विशेषताएं यहाँ पे हम लोगों ने बात किया कि राजसभा में रहकर साहित्यकार का लेखन कुंठित हो जाता है। आषाढ़ के नाटक के आधार पर कथन की समीक्षा और कालिदास का चरित्र चित्रण हम लोगों ने पहले बता दिया था कि इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। तो आप लोगों ने मातुल और कालिदास का चरित्र चित्रण अगर आप पढ़ के गए होंगे तो आप लोगों ने प्रश्न बहुत ही आसानी से यह हल कर लिए होंगे। और प्रश्न पत्र बहुत ही आसान था और हम लोगों ने जो इसके कंप्रहेंशन और जो ग्रामर सेक्शन के बारे में हम लोगों ने बात कर ली है, जिसके बारे में छात्रों का अनुरोध था। आशा करता हूं कि आप सभी का पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा और आप सभी नाइन्टी अबव ही मार्क्स लाएंगे हिंदी में। यदि आपको हिंदी से संबंधित और कोई प्रश्न बनते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो यह वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। यदि आप hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर यूट्यूब पर hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।